अगर आपके सिर में कहीं ऐसे पैचेस दिखाई पड़े जहां पे बाल बिल्कुल उड़ गए हैं, वहां पे कुछ जलन भी हो रही है, खुजली भी आ रही है, तो हो सकता है ये एक बालों की बीमारी हो जिसे हम कहते हैं Lichen Planopilaris. तो मैं आज आपको बताऊंगा कि Lichen Planopilaris क्या बीमारी होती है, इसके क्या लक्षण हैं और इसका क्या इलाज है। मैं हूं Dr. Shukla, एक dermatologist. Lichen Planopilaris एक प्रकार का Lichen planus है। इसके अंदर बालों की जड़ें नष्ट हो जाती हैं क्योंकि उन जड़ों में वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है। इन्फ्लेमेशन होने से वहाँ पे स्कारिंग हो जाती है और वहाँ पे बाल बिल्कुल चले जाते हैं। फिर इस तरह से धीरे धीरे करके आसपास के बाल सब इन्वॉल्व हो जाते हैं और पैचेस बन जाते हैं। ये पैचेस शुरू में वायलेशियस कलर के होते हैं, फिर रेड हो जाते हैं और उसके बाद में स्किन कलर के हो जाते हैं। इनका जो शेप है या तो ओवल शेप हो सकते हैं, राउंड शेप हो सकते हैं या फिंगर जैसे शेप के भी हो सकते हैं। इनकी संख्या भी कुछ भी हो सकती है, दो चार पैचेस हो सकते हैं या ज़्यादा भी हो सकते हैं और ये साइज में भी छोटे बड़े हो सकते हैं और आपस में मिलके बड़े पैचेज भी बना सकते हैं। इन पैचेज के जो बॉर्डर होता है उस बॉर्डर पे जो बाल दिखाई पड़ते हैं उन बालों में थोड़ी रेडनेस दिखाई पड़ेगी बालों के आसपास और वहाँ पे कुछ स्केल्स भी दिखाई पड़ सकते हैं। इन पैचेज में खुजली आती है, जलन होती है और दर्द भी हो सकते हैं। ये पैचेज ज़्यादातर सिर के फ्रंट पोर्शन में हो सकते हैं या बैक में हो सकते हैं या साइड्स में हो सकते हैं। ये जो बीमारी है Lichen Planopilaris की, ये 40 से 60 साल की महिलाओं में ज़्यादा होती है पुरुषों के मुकाबले। और ये जो पैचेज होते हैं न केवल सिर में बल्कि eyebrows पे भी हो सकते हैं या कहीं और भी हो सकते हैं जहाँ पे भी बाल अपने शरीर पर होते हैं। अब जानते हैं कि इस बीमारी का कारण क्या है, क्यों ये पैचेज बन जाते हैं। देखिए, जैसा मैंने आपको कहा कि एक प्रकार का Lichen planus ही है, इसलिए इसका वही कारण है जो Lichen planus का कारण है। तो Lichen planus के अंदर जैसा आप जानते हैं अपनी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो डिफेक्टिव हो जाता है और वो एक तरह के सेल्स पैदा करता है जो सेल्स बालों की जड़ों के अगेंस्ट काम करते हैं और उन जड़ों को नष्ट कर देते हैं, वहां पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है। लेकिन ये ऐसा इम्यून सिस्टम क्यों खराब हो जाता है, इसमें डिफेक्ट क्यों आ जाता है, ये एग्जैक्टली तो हमें नहीं पता ऐसा क्यों होता है, लेकिन कुछ इसके कारण हो सकते हैं, जैसे कोई वायरल इन्फेक्शन हो सकता है या कोई दूसरा इन्फेक्शन हो सकता है, कुछ दवाइयाँ इसके लिए जिम्मेवार हो सकती हैं या कुछ केमिकल्स के कारण से ऐसा रिएक्शन हो सकता है। अब आते हैं कि इस बीमारी का ट्रीटमेंट क्या है। देखिए, एक जो चीज़ मैं आपको पहले बता दूं कि इस जहां पे बाल आपके उड़ गए हैं वो पैचेस परमानेंट हैं, वहां पे बाल दोबारा नहीं आएंगे। इसलिए अब अपने जो ट्रीटमेंट है वो ट्रीटमेंट इसलिए अपन दे रहे हैं कि जिससे ये बीमारी आगे और नहीं बढ़े और दूसरे पैचेस नहीं बन पाए। तो इसके ट्रीटमेंट में हम लगाने की कुछ दवाइयाँ देते हैं और कुछ खाने की दवाइयाँ भी देते हैं। लगाने वाली दवाइयों में स्टेरॉइड्स यूज़ करते हैं क्रीम्स के रूप में या जेल्स के रूप में, या टेक्रोलिमस यूज़ करते हैं या टोफासिटिनिब यूज़ करते हैं। इन दवाइयों के अकेले इन दवाइयों लगाने से अगर कंट्रोल नहीं हो पाता इन्फ्लेमेशन तो फिर हम खाने वाली दवाइयाँ भी साथ में देनी पड़ती हैं। तो खाने वाली दवाइयों में स्टेरॉइड्स हम टैबलेट देते हैं या फिर दूसरी इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स हैं जैसे कि साइक्लोस्पोरिन है, मीथोट्रेक्सेट है, एजाथाइप्रिन है, ये देते हैं। कुछ और दवाइयाँ हैं जैसे कि एंटी मलेरियल दवाई है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, वो भी इस बीमारी में फ़ायदा करती है। इसी तरह से टेट्रासाइक्लिन या डॉक्सीसाइक्लिन है, ये भी इस बीमारी के अंदर फ़ायदा करते हैं। इन दवाइयों के अलावा अब जो अगर पैचेज हो चुके हैं और उनको ठीक करने के लिए तो हमारे पास एक ही रास्ता है और वो है हेयर ट्रांसप्लांट। लेकिन हम हेयर ट्रांसप्लांट तभी करते हैं जब हमें ये पक्का हो जाता है कि अब बीमारी एक्टिव नहीं है, अदरवाइज तो वहाँ पे आप बाल लगाएंगे वो भी उसमें भी प्रॉब्लम आ जाएगी। तो आज के ये टॉपिक यहीं समाप्त करते हैं। अगली बार फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए आपसे आज्ञा चाहता हूं। धन्यवाद।